Hello everyone, Geo concepts नामक इस चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि सेट स्क्वायर की सहायता से किसी भी लंबाई की रेखा को कैसे समान भागों में बांटा जाता है। तो आइए शुरू करते हैं।
यहाँ हम अठारह दशमलव सात सेंटीमीटर की रेखा खींचेंगे जिसको हम पांच समान भागों में बांटेंगे। ये हमारी लाइन हुई अठारह दशमलव सात सेंटीमीटर। इसको हम नाम देंगे रेखा ए और बी। बिंदु ए से हम किसी भी एंगल की का कोण लेकर एक, अब बिंदु ए से किसी भी एंगल का एक कोण लेकर हम सीधी रेखा खींचेंगे इस प्रकार से। यहाँ पर ए से जो कोण लिया गया है अर्थात बी ए सी, ये किसी भी डिग्री का हो सकता है। अब हमें रेखा ए बी को यदि पांच भागों में बांटना है तो पांच चाप हम रेखा ए सी पर लगाएंगे और ये चाप समान दूरी पर लगेंगे। इसके लिए हम किसी भी दूरी का प्रकार खोल सकते हैं, एक इंच, दो इंच, डेढ़ इंच, वो डिपेंड करता है कि आपका पेज का साइज क्या है। यहाँ पर मैं इतने इतनी दूरी का प्रकार खोलकर रेखा ए सी पर पांच चाप लगाता हूँ इस प्रकार से। आपको ध्यान रखना है कि ये चाप आपकी रेखा ए सी से बाहर ना जाए, इसीलिए आपको दूरी उतनी ही रखनी है जो कि इस पर पूरी तरह से कवर कर ले। अब इन सभी चापों के हमने यहाँ पर नाम लिख दिए हैं, बिंदु A one, A two, A three, A four, A five. अब हमें करना क्या है, एक सेट स्क्वायर की सहायता से बिंदु ए फाइव को बिंदु बी से मिलाते हुए डॉटेड लाइन से इसको जोड़ेंगे। इसके लिए हम सेट स्क्वायर को सेट करेंगे इस प्रकार से। बिंदु बी फाइव, ए फाइव और बिंदु बी को मिलाते हुए डॉटेड रेखा खींचेंगे इस तरह से। और इसके लिए हम क्या करते हैं, इसका जो तीसरा साइड है सेट स्क्वायर का, वहाँ पे हम दूसरा सेट स्क्वायर इस तरह से इसके साथ सेट कर लेते हैं। और ध्यान रखें कि ये नीचे वाला सेट स्क्वायर हिलना नहीं चाहिए, इसकी पोजीशन चेंज नहीं होनी चाहिए। एक बार इसको फिक्स कर दिया तो ये पूरी एक्सरसाइज के दौरान इसकी स्थिति स्थिर रहेगी इस प्रकार से।
अब बी वाला जो सेट स्क्वायर है नीचे वाला, इसको ना हिलाते हुए ऊपर वाले को इसकी पोजीशन आगे पीछे हम खिसकाते हुए इसको बिंदु बी फोर पर ले जाएंगे और वहां से रेखा ए बी पर एक डॉटेड लाइन से इसको अटैच करेंगे या जोड़ेंगे इस प्रकार से। और जहां पर ये रेखा बी ए बी को काटेगी वहां उसका एक डिवीजन पूरा हो जाएगा। अब नीचे वाला जो सेट स्क्वायर है इसको स्थिर रखेंगे और ऊपर वाले सेट स्क्वायर को फिर से पीछे की तरफ ले जाएंगे और बिंदु ए थ्री पर स्थिर कर देंगे और वहां भी एक डॉटेड लाइन खींचेंगे जैसे हमने पहले खींची थी। इस पूरी एक्सरसाइज के दौरान नीचे वाला जो सेट स्क्वायर है उसकी स्थिति चेंज नहीं होनी चाहिए, उसकी पोजीशन हिलनी नहीं चाहिए, अन्यथा ये डिवीजन सही नहीं होंगे। इस प्रकार ये हमारा लास्ट डिवीजन है। ए वन से हम एक डॉटेड लाइन खींच के रेखा ए बी पर इस तरह से काटेंगे उसको। सारी एक्सरसाइज होने के बाद हम ये सेट स्क्वायर हटा लेंगे और इस प्रकार आप देखेंगे कि ये रेखा ए बी पांच समान भागों में बट गई है। इस प्रकार हमारी ये रेखा ए बी जो कि अठारह दशमलव सात सेंटीमीटर की थी, ये पांच बराबर भागों में बांटी जा चुकी है। आइए इसको चेक करते हैं कि प्रत्येक भाग एक दूसरे के बराबर है या नहीं। इसको इस प्रकार से चेक कर सकते हैं आप। इस तरह से एक पेपर को आप फोल्ड करेंगे, डबल फोल्ड कर कर उस पेपर को इस लाइन के सहारे रखेंगे रेखा ए बी के साथ। यहाँ पे आप देखेंगे ये वाला जो बिंदु है इसको मैंने पेपर पर अंकित कर लिया है और पहला डिवीजन जहाँ पे ये लाइन कट कर रही है इस डिवीजन को मैंने यहाँ पर ले लिया है। यानी इतना भाग हमारा एक भाग को दिखा रहा है यदि हम अठारह दशमलव सात सेंटीमीटर की लाइन को पांच बराबर भागों में बांटते हैं। अब ये पहला डिवीजन था, इसको हम दूसरे डिवीजन पे रखेंगे। देखिए यहाँ पर दूसरा डिवीजन पहले डिवीजन के बिल्कुल बराबर है। यहाँ से ये शुरू हो रहा है डिवीजन और यहाँ पर ये खत्म हो रहा है। इसी तरह से हम तीसरे डिवीजन पे रखेंगे तो ये डिवीजन भी पहले डिवीजनों के बराबर है। आगे इसको मूव करते हैं तो ये देखिए सारे डिवीजन एक दूसरे के समान हैं। इस प्रकार आप इसे घर पर चेक कर सकते हैं। अगर ये डिवीजन गलत आ रहे हैं तो आपने कहीं ना कहीं बीच में चूक की है, अर्थात आपका सेट स्क्वायर कहीं ना कहीं हिल गया होगा अपनी पोजीशन से, जिसकी वजह से वो गलत हो सकता है।
एक सीधी सरल रेखा को सेट स्क्वायर की सहायता से कैसे समान भागों में बांटा जाता है, इसके विभिन्न चरणों को स्क्रीन पर लिखकर भी प्रदर्शित किया गया है, आप इसे देख सकते हैं। यहाँ स्क्रीन पर एक अभ्यास प्रश्न दिया गया है जिसे आप घर पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। प्रश्न इस प्रकार है, एक उन्नीस दशमलव चार सेंटीमीटर की रेखा को पांच समान भागों में विभाजित कीजिए।